प्रभुजी मेरा प्रश्नी है जैसे दुरु महराज निकल जायते एक बहुतिक इच्छा को मन में करके निकल जायते उन्हों ने की तपस्या की यह वो पौतिक इच्छाओं के मतलब अध्यात्मेक इच्छा में बदल जी जब अगवान ने उसको दर्शा दी है आँ Deto उसकद तो जो जुब था तो सब्सक्राइब तो प्रभुचि आज के ताइं में यह वहात दिकिंच्छा को हम अध्यात्मेक इच्छा में जी जी यह कंवर्ड कर सकते थ्यां तो पहले तो भक्ति का बोल वाला था ध्रुमाराज ने कर लिया हाँ बोले तो पहले तो भक्ति का बोल वाला था धुरुमाराज ने चलो छोड़ा चले गए लेकिन कल्यूग में हम लोग कैसे कर पाएंगे हमारे लिए हमारे लिए क्या सुझाव है तो कल्यूग में हम लोग कैसे कर पाएंगे तो पहली बात है कि कल्यूग में जो भक्ति करने वाले हैं दो तरह के लोग हैं एक जो घरस्त हैं और दूसरे जिनका विवा नहीं हुआ है जिनका विवा नहीं हुआ है वो लोग अपने हिर्दे में आंकलन कर सकते हैं जो पूरुष हैं इस्त्रियों को जो माता हैं उनके लिए विवा करना अनिवार है क्योंकि उनको सुरक्षा का उनको सुरक्षा चाह उनके लिए वो कोई विखल्प नहीं है, जहां तक पूरिशों की बात है, उनके लिए जिनका विवान नहीं हुआ है, और जो भक्ति में जुड़े हुए है, उनको या आंकलन करना चाहिए, कि हम लोग क्या घ्रस जीवन में जाना चाहते हैं, या भ्रमचारी आश्रम में हम प्रवेश कर सकते हैं, अगर हम अपनी इंद्रियों पर नियंतरन रख पाएं, तो अवश्य हमें भ्रमचारी आश्रम में प्रवेश करने के बारे में गंभीरता से सोचना चाहिए, नहीं कर पाएं, प्रॉब्लम नहीं है, नहीं कर पाएं, शादी करकी आ सकती है, लेकिन उसके बारे में सोचना जोरू चाहिए, भ्रमचारी ट्रेनिंग हमें अवश्य लेनी चाहिए, अब बात करते हैं घरस्थ भक्तों की, जो घरस्थ भक्त हैं, चारो तरफ से समस्याओं से घिरे हुए हैं, भावतम के ब्रकुर शुरू में बताया गया है, कि मंद सु मंद मत से घरे पड़े हैं, तो कैसी होगा, फिर कैसी होगा, इसका उधारन, इसका जो उपाय है, इसका उपाय हमें दबीर खास और साकर मलिक के जीवन से मिलता है, जो बात में श्री रूपा गुरस्वामी और सनातन गुरस्वामी के नाम से प्रसिद्ध हुए, श्री चतने प्रवु के प्रमुक्षिश्यों में से उनकी गिंती होती है, जब मालदा डिस्ट्रिक में रह रहे थे, नवाब हुसैन शाह के यहां पर नौकरी कर रहे थे, तो रूपा गुरस्वामी और सनातन गुरस्वामी बार-बार श्री चतने महा प्रवु को चिठ्धी लिख रह जी कि आप एक कुल्टा इस्तरी की तरह महवार कीजिए, इसी में आपका फायदा है, यह उत्तर्स उनके दोनों शी रूप गुरस्वामी और सनातन गुरस्वामी संतुष्ट हो गए थे, तो इसका क्या मतलब है, जिस परकार एक कुल्टा इस्तरी होती है, वो रहती तो घ अधर में हैं, और पूरी मांदार इसे घर का काम करती है, पती की सेवा करती है, लेकिन हमेशह अपने प्रेमी के बारे में सोचते रहती हैं, ऐसे ही, जो घ्रस जीवन में भक्त रह रहे हैं, उनको भी एक कुल्टा इस तरी के तरह में बहर करना चाहिए, और अपने जो उन दिर्भा करते हुए पूरी जिम्मेदारी से, उनको अपने हिर्दे में सदायव, भगवान के भक्ति के बारे में, भगवान को संतुष्ट करने के बारे में सदायव सोचते रहना चाहिए, और ये भी सोचते रहना चाहिए, कि इस प्रकार से योजना बनाने चाहिए, कि समय आने पर वो इससे बाहर भी निकल पाएं घरस्त जीवन में प्रवेश करके उसी में खतम ना हो जाएं वान प्रस्त के बारे में भी सोचें उचित आयू आने पर और तीर सान की आत्राएं करें एक पचास बावन साल की उमर के पश्चात में और दूसरे भक्तों का अधिक से अधिक संग लेने का परियास करें जीवन में फ्रस्टेशन आएंगी हां बिलकुल आएंगी ये संसारी दुखालिम तो है और कली उग में विशेश पर भाव भी है भाव अतम के शुरू में बताया गया है कि जब परिक्षित महराज कली के सामने आये थे और उन्होंने कली को मारने के लिए अस्त्र उठाया तो कली ने पैर पकड़ लिए थे परिक्षित महराज के तो वहां पर ये सवाल उठता है मार देते उसको जब पता है कि कली खराब है इसके कारण बहुत सारी प्राब्लम्स आएंगी मार देते भाई उसको पैर पकड़ेते तो पकड़ ल जयान हो जाता आप जहल लेते उसको वासुदेव दत भी तो बोलते हैं चतने महाप्रभू को है महाप्रभू पूरा संसार के जीवों के पाप मुझे दे दो मैं जलता रूंगा नरक में इनको भगवत धाम ले जाओ तो परिक्षित महराज भी कर देते हैं क्यों नहीं महा प्रदान गुना किर्तना देव कृष्ण से मुक्त संगा परमवर्जेत कली में दोशी दूश हैं लेकिन एक गुन है जो तपस्या करने से बड़े से बड़े यग्य करने से जो लाब पराप्त हो रहा था बाकी यूगों के अंदर सिर्फ हरे कृष्ण महामंतर का जब करने मातर से लाब प्राप्त हो जाएगा कल्यूक के जीवों को ये सुवधा परदान करने के लिए परिक्षित महराज ने कली का बधनी किया परिक्षित महराज बहुत इंटेलिजेंट हैं उन्होंने पूरे होशो आवास में ये नेने लिया तो हम लोग दुखों से घिरे पड हैं हमारे चारोतर प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स है लेकिन ये गुण है कल्यूक का कल्यूक का गुण है कि हमें कोई बड़ा भ्यंकर प्रयास करनी के अवशक्ता नहीं है केवल और केवल हरे कृष्र महामंत्र के जब से हमें सिध्धी प्राप्त हो सकती है तो बिलकुल करोड़ों साल पहले वो हमें भी हमें भी प्राप्त हो जाएगा केवल और केवल हरे किष्ण महामंतर के जब के मातियम से यही यही इस पूरे चैप्टर का चतने महाप्रभु के आविर भाव का यह पूरा सार है यह चीज़ अगर यह समझ लिया तो समझ लो बेड़ा पार है कि अवाल यही इस पूरा है यही दम से नह जब का यही प्राप्त है कि यह विया तो समझ लो ऑम सा बादिक कि वही चाहरा है कि जब कर दो वहाले है यही दो पूल से हौऱ यह झार दो